चलिए दोस्तों, अब हम पढ़ने वाले हैं गांधीवादी आंदोलन के बारे में। तो इसका हमको देखने को मिलता है ड्यूरेशन 1917 से लेकर 1947 तक। इसके पहले हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़े हैं, मतलब जो आंदोलन चल रहे हैं हमारे, जैसे कि प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन था उसके बारे में हमने पढ़े हैं, और उसके बाद हमने होम रूल आंदोलन, मुस्लिम लीग, ये सारी चीज़ों के बारे में हमने विस्तार से पढ़े हैं। तो उसके बाद हम अब देखेंगे कौन सा गांधीवादी आंदोलन, अर्थात 1917 से लेकर 1947, जो हमारी आज़ादी का ईयर है। ठीक है, अब गांधीवादी आंदोलन अगर हम बात करें गांधी जी की, मतलब महात्मा गांधी की, तो इनके उद्भव, मतलब इनका उद्भव जो हुआ है उसमें कुछ कारक जिम्मेदार होते हैं। तो जो कारक है वो मुख्य रूप से हम देख सकते हैं दो कारक उसमें जिम्मेदार है। एक तो हम देख सकते हैं वस्तुपरक, पहला कारक कौन सा है, वस्तुपरक, अर्थात हम इसे बोल सकते हैं इंग्लिश में ऑब्जेक्टिव। क्या बोल सकते हैं, ऑब्जेक्टिव। दूसरा कारक हम बोल सकते हैं व्यक्तिपरक। ठीक है, इनको हम विस्तार से देखेंगे अभी। तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, सब्जेक्टिव। तो ये दो कारक यहाँ जिम्मेदार है, वस्तु परक और व्यक्ति परक। अर्थात यहाँ हम बोल सकते हैं, देखिए जो वस्तु परक कारक है, वस्तु परक कारकों से मतलब हम बोल सकते हैं उन परिस्थितियों से है जिनकी वजह से गांधी जी का उद्भव हुआ है। ठीक है, मतलब गांधी जी कुछ परिस्थितियों की वजह से यहाँ पे मतलब गांधी जी का उद्भव हुआ है। परंतु व्यक्ति का परक की अगर बात करें तो व्यक्ति परक में गांधी जी के खुद के जो विशेषताएं थी, मतलब खुद की उनकी जो विचारधारा थी, खुद की उनकी जो कार्यप्रणाली थी, उसके कारण उनका उद्भव हुआ है। तो दोनों ही चीज़ों के बारे में हम यहाँ विस्तार से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वस्तु परक की। तो चलिए यहाँ देखते हैं, देखिए वस्तु परक में हमको कुछ विशेषताएँ देखने को मिलती है, जैसे कि देखिए यहाँ पर राजनीतिक शून्यता की स्थिति, जैसे कि आपको पता होगा जब कांग्रेस जो है सूरत अधिवेशन हुआ था 1907 में, तो उसमें कांग्रेस दो भागों में विभाजित हो गई थी। तो यहाँ पे हमको कुछ समय के लिए राजनीतिक शून्यता दिखती है, तो उसके कारण भी यहाँ पे जो है हमको वस्तुपरक कारक में गांधी जी का उद्भव देखने को मिलता है। इसको हम अभी विस्तार से देखेंगे। दक्षिण अफ्रीका का अनुभव, देखिए जो गांधी जी के जो भी मतलब एक प्रकार से जो आंदोलन यहाँ पर करते थे वो जो भी स्थिति मतलब जो भी कार्यप्रणाली का यूज़ करते थे वो पहले उन्होंने कहाँ यूज़ कर लिया था, दक्षिण अफ्रीका में। और दक्षिण अफ्रीका और भारत की स्थिति कैसी थी, ये लगभग समान ही थी। तो इसके कारण उनको यहाँ पर एक प्रकार से उनके उद्भव में यहाँ पर सफलता मिली है। फिर देखते हैं हम प्रथम विश्व युद्ध जनित कुछ समस्याएँ थी, तो उन समस्याओं के कारण भी यहाँ पे इनका उद्भव हुआ है। और दूसरी चीज़ अगर देखें हम व्यक्तिकारक कारक, व्यक्तिपरक में यानी कि सब्जेक्टिव कारक में, तो गांधी जी की विचारधारा, तो हम देख सकते हैं देखिए सत्य, अहिंसा एवं सत्याग्रह उनके जो मुख्य हथियार थे। इसके अलावा साधन एवं साध्य की पवित्रता, वर्ग समन्वय, सर्वोदय, ट्रस्टीशिप सिद्धांत, लघु एवं कुटीर उद्योगों का समर्थन, जाति एवं लिंग समानता पर बल, मातृभाषा में जो उत्पादन संबंधित शिक्षा पर बल। तो ये दोनों ही प्रकार के कारक हैं, वस्तुपरक और व्यक्तिपरक। तो पहले हम देखते हैं वस्तुपरक में कौन सा राजनीतिक शून्यता। तो यहाँ हम कुछ पॉइंट बात कर लेते हैं ताकि आप जो है जब अगर आप आंसर राइटिंग करोगे तो आंसर राइटिंग में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो जो भारतीय राजनीति थी उसमें गांधी जी के आगमन के समय, जैसे कि मैंने बताया कांग्रेस कैसी थी, कांग्रेस दो भागों में बढ़ गई थी। तो कांग्रेस यहाँ पर कैसी हो गई थी, प्रभावहीन हो गई थी। प्रभावहीन यानी कि कोई आ, काम ना करना, यानी कि एक प्रकार से जब आ, एक जो मैन पावर है वो दो भागों में विभाजित हो जाएगी तो वो कोई काम की नहीं रहेगी। तो प्रभावहीन हो गई थी, नेतृत्वहीन हो गई थी। तो ये हम देख सकते हैं कांग्रेस कब, जब गांधी जी का आगमन हुआ था। तो ये दो यहाँ हम देख सकते हैं उदारवादी राजनीति से भारतीय जनता की जो आस्था है लगभग समाप्त हो चुकी थी। तो एक जो उदारवादी थे कांग्रेस के, तो उदारवादी में जनता की जो आस्था है वो समाप्त हो गई थी, क्योंकि आपको पता होगा इनकी जो टेक्नोलॉजी थी, आ, मतलब इनकी जो टेक्निक थी आंदोलन करने की, जो भी प्रार्थना पत्र या प्रतिवेदन इसके माध्यम से, जिससे उनको काफ़ी निराशा मिली थी। तो इसके कारण जो जनता है, जनता की इन पर आस्था समाप्त हो गई थी। और जो उग्रवादी नेता थे, उग्रवादी नेता भी ऐसा नहीं बोल सकते हम कि सफल हो गए थे। उग्रवादी नेता जो थे उनकी जो कार्यप्रणाली थी, जो भी उनका आंदोलन था, वो भी एक प्रकार से कैसा रहा, विफल रहा। तो ये दोनों ही पावर एक प्रकार से विफल रही। और कांग्रेस के जो बड़े नेता थे, जैसे कि हम बोल सकते हैं दादा भाई नौरोजी, फिरोज मेह फिरोज शाह मेहता, गोखले, ये मतलब जो गोपाल कृष्ण गोखले, इन सभी की मृत्यु हो चुकी थी। तो मेन चीज़ अगर देखें हम तो जो मेन नेतृत्व करता थे, जो मेन नेता थे, वो अब यहाँ पे प्रभाव में नहीं थे। तो इसके कारण हम देख सकते हैं इस समय भारत में क्या थी, राजनीतिक शून्यता की स्थिति थी। तो ये मुख्य कारण है गांधी जी को, मतलब एक प्रकार से गांधी जी को ये प्रभाव, मतलब जो स्थिति है वो प्राप्त हुई और उनको काफ़ी लाभ हुआ। इसके बाद हम देख सकते हैं दक्षिण अफ्रीका की, दक्षिण अफ्रीका का अनुभव। तो गांधी जी की जो कार्य प्रणाली थी, गांधी जी की कार्य प्रणाली के अंतर्गत हम देख सकते हैं कौन कौन सी चीज़ें उपयोग करते हैं वो हथियार उनके, तो वो यूज़ करते हैं सत्याग्रह, मतलब दक्षिण अफ्रीका में उन्होंने सत्याग्रह यूज़ किया। उसके बाद उन्होंने असहयोग, मतलब जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उनको सहयोग नहीं देना है, ठीक है, मतलब बहिष्कार करना विदेशी वस्तु का एक प्रकार से हम बोल सकते हैं। सविनय, बिना हिंसा के एक प्रकार से सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो ये हम देख सकते हैं इनकी कुछ कार्य प्रणाली थी। तो इनका विकास और उनका जो प्रयोग था वो पहले ही उन्होंने कहाँ कर लिया था, दक्षिण अफ्रीका में कर लिया था। तो इसका जो है मतलब दक्षिण अफ्री भारत एवं दक्षिण अफ्रीका की जो स्थिति है वो लगभग समान थी, एक जैसी ही थी। तो दोनों की जो बहुभाषा, भाषी, नस्ल और संप्रदाय आधारित देश थे। तो गांधी जी को इस स्थिति का भी काफ़ी फ़ायदा हुआ और उनके उद्भव में उनको सफलता प्राप्त हुई। साथ में हम देख सकते हैं विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध जनित कुछ समस्याएं थी, जैसे कि जब गांधी जी का आगमन हुआ था तो गांधी जी के आगमन के समय भारत में प्रथम विश्व युद्ध से जो है कुछ समस्याएं उपज गई थी, मतलब बहुत सी समस्याएं थी और बहुत सी समस्याओं से ग्रसित था। जैसे कि हम देख सकते हैं कृषक वर्ग जो था, कृषकों की अगर बात करें तो कृषकों पर अत्यधिक कर मतलब करारोपण किया जाता था, अर्थात हम बोल सकते हैं भूराजस्व की राशि बहुत वसूली जाती थी, तो ये हम बोल सकते हैं कृषकों पर। तो कृषकों का जो है काफ़ी शोषण होता था। अब कृषकों का शोषण ब्रिटिश गवर्नमेंट को छोड़कर ऐसा नहीं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट बस करेगी, भूमिदार, जम जागीरदार, जो महाजन वगैरह थे, साहूकार थे, तो सभी लोगों द्वारा यहाँ पर शोषण किया जाता था। इसके अलावा मजदूरों के अधिकारों को भी यहाँ पर समाप्त कर दिया गया था। कहाँ पे? भारत में, जब गांधी जी का आगमन हुआ था, मतलब प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात यहाँ पे मजदूरों के जो अधिकार है वो भी एक प्रकार से कैसे हो गए थे, समाप्त हो गए थे। और जो पूंजीपति वर्ग था उसको पुनः ब्रिटिश उद्योगों से प्रतिस्पर्धा करनी पड़ रही थी। तो इस प्रकार अगर देखें हम तो गांधी जी के आगमन के समय भारत में समस्त वर्गों में एक प्रकार से असंतोष व्याप्त था। बहुत सारे वर्गों में जो है असंतोष यहाँ पे व्याप्त था। और यहाँ अगर बात करें हम इसी की, आ, जो प्रथम विश्व युद्ध है, प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात वैश्विक स्तर पर साम्राज्यवाद एवं उपनिवेशवाद का विरोध हो रहा था। तो जो विश्व स्तर पर जो प्रतिक्रिया चल रही थी उसका जो प्रभाव है वो भारत में भी हुआ। अर्थात गांधी जी के आगमन के समय वैश्विक स्तर पर जो आंदोलन था, आंदोलन की मन स्थिति तैयार हो गई। और इस प्रकार गांधी जी जो थे, मतलब जो गांधीवादी आंदोलन है, एक दृष्टि से विश्व स्तर पर हो रही जो राजनीतिक जागृति है उससे भी काफ़ी प्रभावित हुआ। तो ये हम देख सकते हैं, हमने तीन कारक देखे हैं किसमें, वस्तुपरक में। एक तो राजनीतिक शून्यता देखे हैं, एक दक्षिण अफ्रीका का अनुभव देखे हैं और एक प्रथम विश्व युद्ध जनित समस्याएं। तो इनके कारण हम देख सकते हैं गांधी जी का उद्भव हुआ। अब जान लेते हैं हम उनकी कुछ व्यक्तिकर व्यक्तिपरक कारक थे, यानी कि उनकी खुद की कार्यप्रणाली थी, विचारधारा थी, तो उसके कारण भी गांधी जी को उद्भव होने में काफ़ी यहाँ पर सहायता मिली है। तो हम देख सकते हैं इन सभी के बारे में हम विस्तार से पढ़ रहे हैं। देखिए हमने बात किए थे पीछे सत्य, अहिंसा एवं सत्याग्रह, साधन एवं साध्य की पवित्रता, तो इन सभी के बारे में हम देखते हैं यहाँ पे एक एक करके विस्तार से। पहली बात करते हैं हम सत्य, अहिंसा एवं सत्याग्रह की। तो ये काफ़ी मतलब जो है पावरफुल हथियार थे गांधी जी की। अगर बात करें तो इनका प्रयोग उन्होंने का जो है दक्षिण अफ्रीका में कर लिया था, तो इन पर उनको काफ़ी विश्वास था और इसकी वजह से वो है मतलब एक प्रकार से बिना हिंसा के सामने वाले को नतमस्तक कर देते थे उनके प्रति। तो गांधी जी की जो विचारधारा थी उसकी अगर बात करें तो वो किस पर आधारित थी? सत्य, अहिंसा एवं सत्याग्रह पर आधारित थी। और अहिंसा के माध्यम से असत्य पर आधारित जो बुराई थी उसका विरोध करना था जो गांधी जी है उनके द्वारा। और सत्याग्रह का मतलब क्या है? सत्य के प्रति आग्रह। इसका मतलब क्या हो गया? सत्य के प्रति आग्रह, ठीक है। और अहिंसा मतलब बिना हिंसा के, मतलब एक प्रकार से हम बोले तो असत्य पर आधारित बुराई का जो है एक प्रकार से अहिंसा के माध्यम से यहाँ पे। और देखिए जो सत्य है, मतलब सत्य के मार्ग से किसी भी बाधा या यातना के बावजूद विचलित नहीं होना है। तो जो ये विचारधारा थी, मतलब किसी भी प्रकार की कठिनाई अगर आती है तो सत्य के प्रति हमको सदा अडिग रहना है, मतलब विचलित नहीं होना, ये उनका मानना था। सत्याग्रह की अवधारणा हृदय परिवर्तन के सिद्धांत को स्वीकार करती थी। ये जो अवधारणा थी एक प्रकार से हृदय परिवर्तन की अवधारणा थी, मतलब हृदय परिवर्तन की अवधारणा को स्वीकार करती थी। ठीक है, मतलब इसके माध्यम से गांधी जी का मानना था कि सामने वाले का हृदय परिवर्तित किया जा सकता है। सत्याग्रह में सत्य एवं अहिंसा के प्रयोग से विरोधी को महसूस कराया जाता था कि उसका जो मार्ग है वो असत्य और बुराई का है, जिसके जिससे जो है जो विरोधी है, विरोधी स्वयं ही बुराई छोड़कर भलाई की ओर अग्रसर हो जाता था। और गांधी जी ने सत्याग्रह के साधनों के रूप में क्या क्या यूज़ किया है, इन्होंने यूज़ किया है साधनों के रूप में, हम देख लेते हैं एक नज़र में। जो साधन हुआ करते थे उनके, एक तो हड़ताल हुआ करती थी, दूसरी चीज़ हुआ करती थी धरना देना, दूसरी चीज़ इसके बाद है बहिष्कार। ये सारी चीज़ों का उन्होंने प्रयोग किया है, किसके रूप में, सत्याग्रह के रूप में इन्होंने प्रयोग किया। इसके अलावा सत्याग्रह एवं निष्क्रिय प्रतिरोध में व्यापक अंतर है। यहाँ हम देख सकते हैं निष्क्रिय प्रतिरोध में शोषक के प्रति आक्रोश का भाव होता है। तो यहाँ देखिए जो निष्क्रिय प्रतिरोध होता है, निष्क्रिय प्रतिरोध की अगर बात करें हम तो यहाँ पे हम देखें यहाँ काफ़ी आक्रोश होता है, जिसके प्रति ये मतलब एक प्रकार से निष्क्रिय प्रतिरोध किया जा रहा है। और सत्याग्रह की अगर बात करें तो शोषक के प्रति मानवीय भाव रखा जाता है। तो ये सत्याग्रह में एक प्रकार से क्या रखा जाता है, मानवीय भाव की धारणा रखी जाती है और उसके साथ में यहाँ पे सत्याग्रह का प्रयोग किया जाता है। परंतु निष्क्रिय प्रतिरोध में काफ़ी आक्रोश व्याप्त होता है। तो ये दोनों ही चीज़ें हमने देखे यहाँ पे। और नेक्स्ट जो साधन है, मतलब उनका एक प्रकार से अगर देखें हम, जो उनका व्यक्तिपरक अगर कारक की बात करें हम, तो साधन एवं साध्य की पवित्रता, तो हम देख लेते हैं। यहाँ देखिए गांधी जी ने साधन एवं साध्य दोनों की पवित्रता पर काफ़ी बल दिया है ये यहाँ पे। और गांधी जी के अनुसार अगर बात करें तो जैसा साधन होगा वैसा ही साध्य होगा। तो जैसे हम अगर बात करें उदाहरण के तौर पे, तो साधन की तुलना बीज से की गई है और साध्य की तुलना वृक्ष से की गई है। तो सिंपल सी बात है, जैसा बीज होगा वैसा ही वृक्ष होगा, या फिर हम बोल सकते हैं जैसा हम खाएंगे वैसा ही हम मतलब एक प्रकार से वैसी प्रतिक्रिया करेंगे। तो जैसा रहेगा अन्न वैसा रहेगा मन, एक प्रकार से हम बोल सकते हैं। इसकी तुलना उन्होंने इस प्रकार की है। और बीज से ही वृक्ष की उत्पत्ति होती है और वृक्ष की प्रकृति बीज की प्रकृति के अनुरूप ही होती है। मतलब जैसा हम बीज बोएंगे वैसा ही वृक्ष बनेगा। और यही कारण था कि गांधी जी ने स्वराज जैसे पवित्र साध्य की प्राप्ति के लिए यहाँ पर सत्याग्रह, मतलब उनका मानना था कि स्वराज अगर प्राप्त कर रहे हैं हम तो साधन भी कैसा होना चाहिए, पवित्र होना चाहिए। तो यहाँ देखिए उनके द्वारा एक प्रकार से स्वराज प्राप्ति के लिए सत्याग्रह की बात की गई है।
तो ये उनकी एक प्रकार से क्या थी, अवधारणा थी साधन एवं साध्य की पवित्रता की। तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं। वर्ग समन्वय की अगर बात करें तो यहाँ गांधी जी ने मार्क्सवादियों की वर्ग संघर्ष की अवधारणा के विपरीत यहाँ काम किया है। तो मतलब मार्क्सवादियों के अनुसार यहाँ पे काम नहीं किया है, उसके विपरीत यहाँ काम किया है। वर्ग समन्वय के माध्यम से ही यहाँ पे स्वतंत्रता प्राप्ति हो सकती है। तो आप यहाँ ध्यान में रखना, जो मार्क्सवादियों की अवधारणा थी, मार्क्सवादियों की अवधारणा, इसको उन्होंने नहीं अपनाया, इसके विरुद्ध यहाँ पे काम किया है। ठीक है, दूसरी चीज़ अगर बात करें हम सर्वोदय की, तो सर्वोदय का मतलब होता है सबका उदय। अर्थात हम बोल सकते हैं गांधी जी ने उपयोगितावादी सिद्धांत अर्थात अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख की बजाय सर्वोदय अर्थात सभी का समान उदय पर बल दिया है। तो इन्होंने जो है सभी वर्गों का, सभी का उदय पर यहाँ पे बल दिया है, अर्थात सर्वोदय पर बल दिया है। सर्वोदय के अंतर्गत गांधी जी ने प्रत्येक व्यक्ति के भौतिक एवं आध्यात्मिक कल्याण को स्वीकार किया है। तो ये हम देख सकते हैं यहाँ पे सर्वोदय का मतलब। फिर नेक्स्ट देखते हैं ट्रस्टीशिप सिद्धांत की बात करें तो गांधी जी ने पूंजीवाद एवं समाजवाद का समन्वय किया है। दोनों को एक प्रकार से समाजवाद प्लस पूंजीवाद का यहाँ पे समन्वय उनके द्वारा किया गया है। किसके द्वारा? गांधी जी के द्वारा। और इस सिद्धांत के अनुसार अगर देखें हम तो इस आ, मतलब एक निश्चित सीमा के पश्चात अगर कोई व्यक्ति अपने पास संपत्ति इकट्ठी करता है, संपत्ति उसने इकट्ठी किया तो एक निश्चित सीमा के पश्चात वो संपत्ति को इकट्ठा नहीं करेगा। अर्थात हम बोल सकते हैं पूंजीपति वर्ग अपनी अतिरिक्त संपत्ति कैसे करेगा, सामान्य जनता को बांट देगा। तो यहाँ पे जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति, मतलब उन्होंने एक सिद्धांत बना दिया, मान लीजिए कोई व्यक्ति सौ रुपये अगर इकट्ठा करता है तो सौ रुपये तक तो इकट्ठा कर सकता है, परंतु सौ के बाद जितनी भी चीज़ें रहेगी वो कैसी चली जाएगी, सामान्य जनता के मतलब सामान्य जनता के बीच में यहाँ पे वितरित कर दी जाएगी। तो इस प्रकार का सिद्धांत कहलाता है ट्रस्टीशिप का सिद्धांत। तो ये सिद्धांत भी उनका ही था, गांधी जी का। इसके बाद हम देख सकते हैं नेक्स्ट जो है लघु एवं कुटीर उद्योगों का समर्थन। तो गांधी जी ने मशीनीकरण की आलोचना की है। मतलब अगर मशीन यहाँ पे उपयोग की जाएगी, जैसे आज की डेट में हम देख सकते हैं बिना मशीन के कोई काम नहीं होता है, तो उनका मानना था कि अगर मशीन यूज़ की जाएगी तो जो श्रम शक्ति है वो बेकार जाएगी। तो उन्होंने मशीनों का क्या किया है, विरोध किया है, मतलब आलोचना की है, और लघु एवं कुटीर उद्योगों का काफ़ी समर्थन किया है। मतलब मैन पावर को ज़्यादा यूज़ की जा किया जाना उनका मानना था। और गांधी जी के अनुसार भारत के विकास हेतु एक प्रकार से मेन गांव का विकास होना चाहिए। अगर गांव का विकास होगा तो सिंपल सी बात है, छोटे छोटे गांव का विकास होगा तो फिर तहसील का विकास होगा, जनपद, और उसके बाद ज़िले का विकास, ज़िले से फिर राज्य का विकास, राज्य से फिर देश का विकास होगा। ठीक है, और हर एक देश इसी प्रकार से फॉलो करेगा तो पूरे विश्व का विकास होगा। तो इस प्रकार से उन्होंने बोला है कि अगर आपको भारत का विकास करना है तो पहले गांव का विकास करना चाहिए। तो ये भी उनका एक प्रकार से मानना था। और गांव का विकास लघु एवं कुटीर उद्योगों के विकास पर आधारित है। तो गांव का विकास कब होगा? लघु एवं कुटीर उद्योगों पर आधारित है। ठीक है, तो यहाँ हम देख सकते हैं नेक्स्ट जो है जाति एवं लिंग समानता की बात की जा रही है, तो उनके द्वारा जाति एवं लिंग जो समानता उस पर काफ़ी बल दिया गया है, यानी कि वर्ण व्यवस्था पर जो है समर्थन किया गया है। वर्ण व्यवस्था आपको पता होगा, जैसे हम शुरू से पढ़ते आ रहे थे चार वर्णों के बारे में, तो वर्ण व्यवस्था जो थी मतलब यहाँ हम देखें तो उनका समर्थन किया गया है गांधी जी के द्वारा, किंतु उन्होंने जन्म की बजाय कर्म पर आधारित जो है, कर्म पर आधारित का मतलब होता है जैसे जो व्यक्ति, जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति बढ़ई का काम करने लगा तो वो उस वर्ग का हो जाएगा, ऐसा नहीं कि जन्म के आधार पर। जैसे हम कुछ समय इस इतिहास में देख सकते थे, कुछ समय क्या होता था, जन्म मतलब एक प्रकार से जिस जाति में वो जन्म लेगा वो उसी जाति का एक प्रकार से उसी वर्ण का वो व्यक्ति कहलाएगा, तो ये था। परंतु इनके द्वारा जन्म नहीं, यहाँ पे कर्म पर विश्वास किया गया, मतलब कर्म के आधार पर यहाँ पे वर्ण की व्यवस्था की जाएगी, ये उनके द्वारा यहाँ पे सिद्धांत दिया गया था। उनके अनुसार राष्ट्रीय आंदोलन की सफलता में सभी जो जातियाँ थी, सभी वर्ग थे, मतलब जो जाति थी, महिलाएं थी, इन सभी का सहयोग होना चाहिए। तो सभी वर्गों के सहयोग पर उन्होंने बल दिया है, तभी यहाँ पे अंतिम स्थिति में जाकर सफलता मिल सकती है, ये उनका मानना था। दूसरी चीज़ अगर बात करें हम तो मातृभाषा में उत्पादन संबंधित शिक्षा पर बल दिया है, यानी कि गांधी जी ने अंग्रेजी शिक्षा पद्धति की जगह मातृभाषा को बल दिया है, तो अंग्रेजी को उन्होंने महत्व नहीं दिया है, अंग्रेजी की जगह जो मातृभाषा है, मातृभाषा पर बल दिया है। अब यहाँ देख सकते हैं हम, देखिए जो शिक्षा समर्थन मतलब शिक्षा पद्धति है उसमें मातृभाषा को उन्होंने समर्थन दिया है और इस प्रकार गांधी जी ने व्यवसायी एवं तकनीकी शिक्षा के महत्व को भी काफ़ी स्वीकार किया है। तो ये हम देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर हमने बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे देखे, जो गांधी जी थे, गांधी जी का उद्भव कैसे हुआ, तो गांधी जी का उद्भव कैसे हुआ, एक तो वस्तुपरक कारक से हुआ जो कि हमने देख लिया, राजनीतिक शून्यता, दक्षिण अफ्रीका का अनुभव और प्रथम विश्व युद्ध जनित समस्या। फिर नेक्स्ट देखें हमने व्यक्तिपरक जो कारक है उसके अंतर्गत उनकी कुछ विचारधाराएं हैं, जैसे कि सत्य एवं सत्य हिंसा एवं सत्याग्रह, जो उनका हथियार के रूप में यूज़ किया उन्होंने और काफ़ी सफलता भी मिली। साधन एवं साध्य की पवित्रता, वर्ग समन्वय, सर्वोदय, ट्रस्टीशिप सिद्धांत, लघु एवं कुटीर उद्योगों का समर्थन, जाति एवं लिंग समानता पर बल और मातृभाषा में उत्पादन संबंधी शिक्षा पर बल। तो ये सभी उनके व्यक्तिपरक कारक थे। इन सभी कारकों के माध्यम से जो गांधी जी है उनका यहाँ भारत में उद्भव होता है। अब अगर बात करें हम इसके पश्चात, तो इसके पश्चात उनकी कुछ कार्य प्रणाली है, मतलब कार्य पद्धति हम देख सकते हैं। तो उनकी कार्य पद्धति जो थी वो अलग-अलग प्रकार से हम देख सकते हैं, सभी के बारे में यहाँ पढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ आपको देखने को मिलेगा उनकी कुछ कार्य पद्धति, जैसे कि संघर्ष विराम और संघर्ष की राजधानी राजनीति, अर्थात हम बोल सकते हैं जैसे कि उनको साल भर अगर संघर्ष करना है तो कुछ समय जैसे कि दो तीन महीने संघर्ष करे, दो तीन महीने आराम करे, दो तीन महीने फिर संघर्ष करे, फिर आराम करे, यानी कि संघर्ष करे आराम करे, संघर्ष करे आराम करे, तो उसी को बोला जा रहा है यहाँ पे संघर्ष विराम, संघर्ष विराम। तो देखिए इससे क्या फ़ायदा होता था, जैसे अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति तीन महीने तक आंदोलन में रहता है तो तीन महीने तक आंदोलन में रहने पर जो है उसकी काफ़ी ऊर्जा नष्ट हो जाएगी। तो ऊर्जा को एकत्रित करने के लिए फिर से उसको तीन महीने का करना था, आराम करना था। आराम मतलब उसके संगठित होना या फिर उसको एनर्जेटिक होना, ये सारी चीज़ें उनके द्वारा की जाती थी। तो इस प्रकार से उनकी नीति चलती थी। दूसरी चीज़ थी दबाव समझौता, दबाव की रणनीति। फिर से वो स्थिति, दबाव किया जाए फिर से समझौता किया जाए, फिर नेक्स्ट जो फरमाइश है यानी कि नेक्स्ट जो उनकी मांगे रहती थी उसके लिए फिर से दबाव किया जाता था। फिर नेक्स्ट है जनता की केंद्रीय भूमिका पर बल दिया जाता था। उसके अलावा नियंत्रित जन आंदोलन पर बल, जनसाधारण जीवन शैली, उसके बाद रचनात्मक कार्य। तो ये सारी चीज़ थी उनकी कार्य पद्धति। चलिए थोड़ा थोड़ा जान लेते हैं इनके बारे में, जैसे कि संघर्ष विराम, संघर्ष विराम की राजनीति। तो गांधी जी के अनुसार अगर बात करें हम तो यहाँ जो जन आंदोलन था उनके द्वारा मानना था कि जन आंदोलन लगातार लंबे समय तक नहीं चला जा सकता। क्यों? क्योंकि इससे एनर्जी या ऊर्जा उनकी समाप्त हो जाती है और वो काफ़ी उनकी कार्यक्षमता में कमी आ जाती है। तो इससे एक प्रकार से सामने वाला जो है आंदोलन को समाप्त कर सकता है। तो उनका मानना था कि जनता जो है, जनता को प्रथम चरण के एक प्रकार से अगर देखें हम, प्रथम चरण की बात करते हैं, प्रथम चरण के संघर्ष के उपरांत जो द्वितीय चरण आता है, तो द्वितीय चरण की अगर बात करें तो देखिए इन दोनों के बीच में यहाँ पे उनको आराम यानी कि विराम की स्थिति होना जरूरी है, विराम का समय जरूरी है। मतलब प्रारंभिक जो संघर्ष है और उसके पश्चात द्वितीय संघर्ष है, द्वितीय संघर्ष हेतु यहाँ पे विराम की आवश्यकता है, क्योंकि जनता जो है, जनता को ऊर्जा की आवश्यकता होती है, एनर्जेटिक होना पड़ता है। तो यहाँ पे इसमें जो है काफ़ी प्रतिक्रिया रहेगी। अगर यहाँ पे आराम, देखिए प्रथम चरण के पश्चात अगर आराम नहीं दिया जाता है, द्वितीय चरण उनका फेल हो सकता है। तो इस प्रकार से उनकी राजनीति हुआ करती थी, संघर्ष विराम, संघर्ष विराम की। दूसरी चीज़ अगर देखें हम तो दबाव समझौता, दबाव की राजनीति या रणनीति हम बोल सकते हैं। यहाँ देखिए जैसे गांधी जी ने संघर्ष के साथ साथ जो है समझौते पर भी बल दिया है। जैसे कि मान लीजिए जो संघर्ष, मतलब ये देखिए एक मिनट, मान लीजिए उन्होंने दबाव बनाया, ठीक है, कोई चीज़ के लिए उन्होंने दबाव बनाया, जैसे मान लीजिए उनकी कुछ मांगे हैं, दस मांगे, दस मांगे उनकी पूरी नहीं की जाती है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, पांच मांगों को उन्होंने पूरा कर दिया और यहाँ पे क्या कर दिया, मतलब पांच मांगों को पूरा कर दिया जाता है सामने वाले के द्वारा, और उसके बाद गांधी जी समझौता कर लेते हैं पांच मांगों। फिर बची को कितनी पांच मांगे, तो पांच मांगों के लिए फिर से सामने वाले के प्रति दबाव बनाना, मतलब नेक्स्ट टाइम फिर से उसके पश्चात समझौता करना। तो इस प्रकार से उनकी कुछ रणनीति हुआ करती थी। धीरे धीरे वो अपनी मांगे को पूरा कर करवा लेते थे। मतलब जो उद्देश्य है, उद्देश्य की प्राप्ति के लिए पुनः शत्रु पर दबाव बनाने की नीति इनके द्वारा अपनाई गई और जन आंदोलन को वापस लेना और फिर से शुरू करना, ये एक प्रकार से मुख्य पहलू था इनके आ, मतलब इनके साथ में जो उनकी कार्य पद्धति उसमें दबाव समझौता, दबाव की रणनीति। फिर नेक्स्ट है जनता की केंद्रीय भूमिका प्रबल, अर्थात गांधी जी ने राष्ट्रीय आंदोलन में जनता की केंद्रीय भूमिका को स्वीकार किया है। ठीक है, जो राष्ट्रीय आंदोलन था उसकी केंद्रीय मतलब जो जनता है, जनता की केंद्रीय भूमिका पर बल दिया है। राष्ट्रीय जन आंदोलन में जनता की केंद्रीय भूमिका पर बल दिया है, यानी कि उसको स्वीकार किया है। और उनके अनुसार किसी भी आंदोलन की शक्ति, उसमें जो मतलब एक प्रकार से जो शक्ति है इसकी किस पर निर्भर कर रही है, जनता पर। ठीक है, मतलब मेन शक्ति जो आंदोलन की है वो जनता पर है, जनता पर ही निर्भर है, तो ये उनका मानना था। नेक्स्ट हम देख सकते हैं इसके अलावा नियंत्रित जन आंदोलन पर बल दिया है इन्होंने, अर्थात गांधी जी जो थे नियंत्रित जन आंदोलन के पक्षधर थे और वे जनता के आंदोलन को एक निश्चित दायरे में रखना चाहते थे। ठीक है, अब सिंपल सी बात है, निश्चित मतलब कोई भी चीज़ धीरे धीरे अगर निश्चित तौर पर केंद्रित होकर की जाएगी तो उससे क्या होगा, अपने लक्ष्य को वो आसानी से प्राप्त कर लेंगे। अगर वो सभी चीज़ों को एक साथ खाना चाहे तो फिर गड़बड़ हो सकती है। ठीक है, तो यह दायरा उनका सत्याग्रह और अहिंसा का था। ठीक है, मतलब जनता जो थी, जो जन आंदोलन था वो एक प्रकार से सत्याग्रह से नियंत्रित था और दूसरी चीज़ अहिंसा पर, मतलब हम बोल सकते हैं एक निश्चित दायरे में वो वर्क करते थे, मतलब एक प्रकार से नियंत्रित रहते थे, वो यहाँ पे बात की जा रही है। और गांधी जी इस बात को अच्छी तरह समझते थे कि अनियंत्रित जन आंदोलन से साम्राज्यवादी सत्ता को उसके दमन करने, मतलब दमन, सामने वाला जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है वो दमन करने का नैतिक आधार प्राप्त हो सकता है अगर ये सत्याग्रह और अहिंसा का मार्ग त्याग देते हैं तो सामने वाले को एक प्रकार से दमन करने की एक प्रकार से पावर आ जाती है। ठीक है, इसी प्रकार आप देख सकते हैं जैसे जो नियंत्रित नहीं रहते थे जन आंदोलन, उनको ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा क्या कर दिया गया था, दमन कर दिया गया था। तो गांधी जी मान गांधी जी का मानना था कि जो जन आंदोलन है वो हमेशा नियंत्रित होना चाहिए, कैसा, सत्याग्रह और अहिंसा के बल पर। फिर साधारण जीवन शैली, तो साधारण जीवन गांधी जी की, आप जैसे गांधी जी का नाम लिया जाता है तो गांधी जी की वेशभूषा आपके दिमाग में छप जाती है। ठीक है, मतलब एक पिक्चराइज हो जाता है दिमाग में। तो गांधी जी ने अपनी नीतियों व उद्देश्यों को एक प्रकार से एक स्ट्रक्चर बनाने के लिए, अमली जामा पहनाने के लिए बोल सकते हैं हम। तो गांधी जी जो थे उन्होंने नीतियों व उद्देश्यों को अमली जामा पहनाने हेतु साधारण जीवन शैली अपनाया। ठीक है, मतलब वे तीसरी श्रेणी में यात्रा करते थे, खुद तीसरी श्रेणी में यात्रा करते थे, आसान क्षेत्रीय भाषा का प्रयोग करते थे। उनका खान पान, जैसे अगर देखें हम तो खान पान मतलब एक प्रकार से ऊंचे लेवल का नहीं, बहुत मतलब लो लेवल का था। उसके अलावा उनकी वेशभूषा देख सकते हैं आप, ये भी काफ़ी साधारण थी। तो इन सभी का मतलब इन सभी का उपयोग उन्होंने किया साधारण जीवन शैली का। तो इसके कारण वो सामान्य जनता की जो एक प्रकार से सामान्य जनता के बीच काफ़ी लोकप्रिय हो गए। जो सामान्य जनता थी उनकी भी विशेषता एक प्रकार से इसी प्रकार थी। तो उन्होंने अपने नेता को अपने जैसा पाया तो उनके बीच में वो काफ़ी लोकप्रिय हो गए। तो उनकी साधारण जीवन शैली थी, ये कार्य पद्धति थी उनकी एक प्रकार से। फिर रचनात्मक कार्य की अगर बात करें तो गांधी जी ने कुछ रचनात्मक कार्य किए, जैसे कि कताई, इसके अलावा देखें तो बुनाई, उसके अलावा खादी और चरखा, ये सभी का उन्होंने प्रयोग किया, इस पर बल दिया और अपने इन रचनात्मक कार्यों से गांधी जी ने न केवल स्वावलंबी बनने की शिक्षा दी बल्कि स्वदेशी वस्तुओं का भी प्रोत्साहन, मतलब स्वदेशी वस्तु का प्रयोग करने के लिए भी प्रोत्साहन दिया यहाँ पर या प्रोत्साहित किया। तो ये हमने देखे उनकी कुछ कार्य पद्धति, वो आप देख सकते हैं। आप मेन पॉइंट अगर याद रख लेंगे तो आपको जो है दिमाग में सारी चीज़ें पिक्चराइज हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ देखिए, संघर्ष विराम संघर्ष की राज, राज, राजनीति, उसके अलावा दबाव समझौता, दबाव की रणनीति, जनता की केंद्रीय भूमिका पर बल, इसके अलावा नियंत्रित जन आंदोलन पर बल, साधारण जीवन शैली और रचनात्मक कार्य, ये उनकी कुछ कार्य पद्धति थी। अब बात आती है आ, कुछ लोग, आप देखिए कोई भी चीज़ हो, आलोचक जो रहते हैं वो उपस्थित रहते हैं। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे इतिहासकार है या जो भी आलोचक है, उनका मानना रहता है कि जो पक्ष है उसके विपक्ष में वो ज़रूर बोलते हैं। तो यहाँ देखिए गांधी जी के उदय में अपवाहों की भूमिका, मतलब यहाँ पे इतिहासकारों का मानना है कि गांधी जी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में जो प्रयोग किए गए थे आ, उनके कारण यहाँ पे आंदोलन की सफलता ने उन्हें जो है भारत में देवदूत के रूप में बना दिया है। मतलब वहाँ का प्रयोग कर लिया गया था, इसके कारण यहाँ पे उनको देवदूत बना दिया गया है। ये एक प्रकार से इतिहासकारों का मानना है, ठीक है, अफ्रीका में किए गए आंदोलन के कारण। और यहाँ पे अगर बात करें हम, यही कारण है था, मतलब जो इतिहासकार वो बोल रहे हैं कि यही कारण था कि गांधी जी को विभिन्न क्षेत्रों में क्या हुई, लोकप्रियता प्राप्त हुई, जो दक्षिण अफ्रीका में प्रयोग है उसके कारण। परंतु हम सही रूप में देखें तो ये सारी चीज़ तो किसके द्वारा कही गई है, इतिहासकारों के द्वारा, ठीक है। पर अगर हम इस प्रकार से मानते हैं कि जो दक्षिण अफ्रीका है उसमें गांधी जी का प्रयोग सफल हुआ था, इसके कारण वो यहाँ पर लोकप्रिय हो गए, तो ये इसके विपक्ष में भी हम सूक्ष्म अध्ययन करके अगर देखते हैं, हमारे सामने गांधी जी के बहुत सारे कार्य हैं जो आज भी एक प्रकार से उनको लोकप्रिय बनाते हैं, ठीक है, मतलब उनके नहीं रहने के बाद भी। तो गांधी जी को जो सफलता मिली थी वो अगर अपवाहों पर निर्भर होती, सिंपल सी बात, अगर अपवाहों पर निर्भर होती तो निश्चित ही जो लोकप्रिय लोकप्रियता होती उनकी, जो कैसी रहती लोकप्रियता उनकी एक निश्चित समय के लिए रहती। निश्चित समय मतलब गांधी जी की बात करें तो आज की डेट में जैसे उनका जन्म हुआ था अठारह सौ उनहत्तर को, ठीक है, 1930 में उनकी मृत्यु हो गई। तो उन्नीस सौ, सॉरी, उन्नीस सौ अड़तालीस में, 1948 में उनकी मृत्यु हो गई। तो 1948 तक उनकी लोकप्रियता रहती, अभी तक क्यों? तो हम सिंपल से बात बोल सकते हैं, अगर गांधी जी की सफलता अफवाह पर आधारित रहती है, अफवाह पर निर्भर रहती, तो उनकी लोकप्रियता कैसी रहती? काफ़ी अल्पकालिक रहती है। जबकि गांधी जी की लोकप्रियता तो दिन ब दिन अभी भी बढ़ती जा रही है, अभी भी हम उनको अच्छी तरह से जानते हैं और आगे जो पीढ़ी आएगी वो भी उनको अच्छी तरह से जानेगी। यहाँ तक कि मृत्यु के उपरांत भी गांधी जी की लोकप्रियता में काफ़ी वृद्धि हो रही है। अतः गांधी जी के उद्भव में अफवाह की नहीं बल्कि गांधी जी के विचारों अर्थात उनकी कार्य पद्धति, इन सभी की महत्वपूर्ण भूमिका हम बोल सकते हैं। तो ये बात हो गई यहाँ पे, मतलब इस प्रश्न का भी उत्तर जो है हम दोनों पक्षों में यहाँ पे दे सकते हैं। इसके अलावा हम अब देखेंगे खिलाफत आंदोलन, जिसमें गांधी जी की महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। तो हम अगर देखें यहाँ पे खिलाफत आंदोलन की, तो यहाँ हम पहले भारत का मतलब सॉरी ये विश्व का नक्शा देख लेते हैं। विश्व का नक्शा आप देख सकते हैं, आप जानते ही होंगे विश्व का नक्शा, आप इसके पहले देखे होंगे, तो हम इसी के बारे में यहाँ पे देखने वाले हैं। जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था उसमें तुर्की ने क्या किया था, जर्मनी के साथ मिलकर जो मित्र राष्ट्र है, तुर्की कहाँ है ये हम देख सकते हैं, ये देखिए तुर्की है, और जर्मनी कहाँ मिलेगा आपको, ये जर्मनी मिलेगा, ठीक है। तो ये देखिए तुर्की ने जर्मनी के साथ मिलकर क्या किया, जो मित्र राष्ट्र थे उसके विरुद्ध यहाँ पे भाग लिया और 1918 में मित्र राष्ट्रों की यहाँ पे विजय होती है। मित्र राष्ट्रों में कौन शामिल रहता है, देखिए मित्र राष्ट्रों में यहाँ ब्रिटेन, अमेरिका, ये सभी जो देश है वो शामिल रहते हैं। तो यहाँ देखिए तुर्की का अगर बात करें यहाँ पर, तो युद्ध के उपरांत ब्रिटेन का रुख कहाँ पे हो गया, तुर्की के विरुद्ध हो गया, ठीक है। ब्रिटेन का रुख कहाँ पे हो गया, देखिए ब्रिटेन कहाँ पे, तुर्की के विरुद्ध यहाँ पे योजना बनाने लगा। और इसी समय एक अफवाह फैली, अफवाह कैसी फैली यहाँ पे भारत में, ठीक है, कि जो तुर्की में जो मेन बॉस होता है उनका, उस बॉस को अगर बोले हम तो बॉस को बोला जाता है खलीफा। क्या बोला जाता है, तुर्की का जो बॉस। जैसे हमारे देश में अगर बॉस है तो वो कौन है, राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री। परंतु तुर्की में जो बॉस रहता था, मेन व्यक्ति जो रहता था, वो रहता था यहाँ पे खलीफा। तो अफवाह क्या फैली भारत में कि तुर्की पर ब्रिटिश सरकार का एक प्रकार से, ब्रिटिश सरकार जो है ये वाली ब्रिटिश सरकार अपमानजनक संधि थोप रही है, जिसके अनुसार जो खलीफा है, खलीफा का पद क्या कर दिया जाएगा यहाँ पे, समाप्त कर दिया जाएगा। इस प्रकार की अफवाह कहाँ फैली, भारत में। तो तुर्की साम्राज्य का विभाजन कर दिया जाएगा, एक प्रकार से ये बात की गई। तो इसके विरोध में, मतलब भारत के लोग हैं, इसके विरोध में जो संधि की जा रही है उसके विरोध में क्या किया गया, विरोध में एक प्रकार से यहाँ पे 1919 और 1920 में एक प्रकार से आंदोलन छेड़ दिया। 1919 और 20 में एक आंदोलन छेड़ दिया गया और उस आंदोलन को ही हम क्या बोलते हैं, उस आंदोलन को ही हम खिलाफत आंदोलन बोलते हैं, ठीक है। खलीफा के पद को बताने बचाने के लिए यहाँ पे ये आंदोलन यहाँ पे अपनाया गया था, इसलिए इसको क्या बोला जाता है, खिलाफत आंदोलन। तो ये सारी कहानी हमने देखे हैं, देखिए आप देख सकते हैं।
पहले तो हम देख सकते हैं तुर्की ने जर्मनी का साथ दिया और जर्मनी किसके विपक्ष में लड़ रहा था? ब्रिटेन, मतलब मित्र राष्ट्र, ब्रिटेन, अमेरिका, ये सारे जो थे, तो इसके कारण और मित्र राष्ट्रों की विजय हो जाती है। तो ब्रिटेन का रुख अब जर्मनी की बजाय तुर्की पर आ जाता है और वो एक प्रकार से यहाँ पे एक इसके विरुद्ध यहाँ पे खिलाफत आंदोलन छेड़ दिया जाता है। तो चलिए यहाँ पे हम देख लेते हैं खिलाफत आंदोलन, तो हमने देख ली पूरी कहानी कहाँ से ये शुरू हुई थी। अब हम देखते हैं इसके कुछ उद्देश्य, जैसे कि अगर बात करें हम जो खिलाफत आंदोलन था उसका उद्देश्य की, तो यहाँ देखिए जो खलीफा है, खलीफा कौन था? तुर्की का मेन बॉस है ना। खलीफा के पद को बचाना, अर्थात मतलब खलीफा के पद की सर्वोच्चता और खलीफा के पद को यहाँ पर बनाए रखना इसका मुख्य उद्देश्य था। दूसरी चीज़ अगर बात करें हम तो तुर्की साम्राज्य के विभाजन को रोकना। जो साम्राज्य विभाजन हो रहा था, संधि जो अपमानजनक संधि ब्रिटेन के द्वारा थोपी जा रही थी, तो तुर्की साम्राज्य का यहाँ पे जो विभाजन हो रहा था उसको रोकना किसका उद्देश्य था? खिलाफत आंदोलन का। इसके अंदर कार्यक्रम क्या क्या थे तो हम देख सकते हैं। आप पूरे के पूरे हम असहयोग आंदोलन पढ़ेंगे तो आप जो है असहयोग आंदोलन जो भी है, मतलब विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो असहयोग आंदोलन जो है उसी के सेम टू सेम आप इनको देख सकते हैं, ठीक है, दोनों में एक से अलग अलग आपको याद नहीं करना पड़ेगा। ठीक, अब देखते हैं हम प्रारंभ एवं प्रसार की बात करें तो प्रारंभ एवं प्रसार में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जैसे कि शुरुआत में अगर देखें हम तो 1919 में अगर देखते हैं तो हकीम अजमल खान, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, अली बंधु, इन सभी नेताओं ने एक प्रकार से अखिल भारतीय कमेटी जो है, अखिल भारतीय खिलाफत जो कमेटी है उसका गठन किया। तो कौन कौन नेता थे तो आप थोड़ा थोड़ा इनका नाम याद रखेंगे तो अच्छा रहेगा। देखिए एक व्यक्ति थे हकीम अजमल खान, ठीक है, प्लस मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, तो मैं शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ, आप इनका फुल नेम लिख सकते हैं। उसके बाद है अली बंधु। इन सभी ने मिलकर एक कमेटी का गठन किया जिसका नाम था अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी। तो ये भी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी। इसका गठन किसके द्वारा किया गया है? 1919 में हकीम अजमल, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद और अली बंधु, इनके द्वारा। इसके अलावा अगर बात करें हम 1919 में ही आगे, तो ये नवंबर में हमको देखने को मिलता है, नवंबर 1919 में। नवंबर 1919 में क्या हुआ, अखिल भारतीय जो खिलाफत कांग्रेस थी उसका अध्यक्ष गांधी जी को चुना गया। ठीक है, ये जो कमेटी है, कांग्रेस है, इसका जो अध्यक्ष है किसको चुना गया? गांधी जी को।
अध्यक्ष जो है गांधी जी को चुना गया और गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार से खलीफा के साथ न्याय करने की मांग की, ठीक है। और तथा ना मतलब ऐसा ना होने पर जो गांधी जी है उन्होंने कहा कि अगर खलीफा के साथ न्याय नहीं होता है तो ब्रिटिश सरकार को एक प्रकार से ब्रिटिश सरकार का असहयोग करने की धमकी दी। तो इस प्रकार से ये हम देख सकते हैं गांधी जी इसमें शामिल हो जाते हैं असहयोग आंदोलन में किस प्रकार होते हैं वो हमने देखे। अब आगे इसी में क्या होता है 1920 में, 1920 यानी कि मई में, मई 1920 में क्या हुआ, एक प्रकार से सेवरे की संधि होती है, सेवरे की संधि। तो सेवरे की संधि के पश्चात यहाँ पे काफ़ी आक्रोश बढ़ गया था तथा उन्नीस सौ बीस में ही आगे 1920 यानी कि ये मई की बात कर रहा है, ये जून की बात कर रहा है। तो यहाँ देखिए एक माह पश्चात यानी कि 1920 में केंद्रीय खिलाफत समिति की बैठक अर्थात इलाहाबाद में हुई थी और असहयोग आंदोलन करने का यहाँ पे फैसला लिया गया। इसके अलावा यहाँ हम देख सकते हैं 1920 में ही अर्थात एक अगस्त को, एक अगस्त 1920 को क्या हुआ, एक प्रकार से इसको असहयोग आंदोलन का एक प्रमुख मुद्दा खिलाफत से भी संबंधित था। तो ये हम देख सकते हैं, देखिए असहयोग आंदोलन यहाँ पे शुरू कर दिया गया आ, किसके उपलक्ष्य में, खिलाफत आंदोलन की। तो हम प्रारंभ एवं प्रसार के बारे में देखें हमने बहुत सारी चीज़ें। अब खिलाफत आंदोलन असफल हो जाता है तो उसके कुछ कारण होते हैं वो भी हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। मतलब ज़्यादा दिन ये नहीं चलता है, ये इसकी एक प्रकार से असफल हो जाता है। तो असफलता के अंतर्गत हम देख सकते हैं, देखिए असहयोग आंदोलन आ, मतलब जो खिलाफत आंदोलन है, खिलाफत आंदोलन असफल हो जाता है तो वो किसके प्रभाव में होता है, ये असहयोग आंदोलन के प्रभाव में। तो इसके कारण हम देख सकते हैं जी कि असहयोग व खिलाफत आंदोलन साथ साथ चले कुछ समय तक, किंतु असहयोग आंदोलन के प्रभाव से जो खिलाफत आंदोलन था वो दब गया, ठीक है। मतलब असहयोग आंदोलन का प्रभाव ज़्यादा था, खिलाफत आंदोलन उसके कारण यहाँ पे दब गया। नेक्स्ट देख सकते हैं हम जो नेता थे, बड़े बड़े जो नेता थे, नेतृत्व करता थे, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। अर्थात जो ब्रिटिश सरकार थी उसने तीव्र दमन चक्र चलाकर इन सभी को यहाँ पे आंदोलन से जुड़े जो नेता थे उनको गिरफ्तार कर लिया, इसके कारण भी इसका अंत हो जाता है। फिर नेक्स्ट मुस्तफ़ा कमाल पाशा की अगर बात करें तो 1924 की अगर बात करें यहाँ पे 1924 में तुर्की की बात करते हैं। 1924 में तुर्की में जो मुस्तफ़ा कमाल पाशा थे इसका उदय हो गया, ठीक है, और जिसने खलीफा के पद को समाप्त कर दिया। मतलब ये व्यक्ति ने खलीफा के पद को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया, और 1924 में खिलाफत आंदोलन समाप्त हो गया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ हमने देखी असफलता के कारण। पहले तो असहयोग आंदोलन के प्रभाव के कारण वो दब गया, दूसरी चीज़ नेता गिरफ्तार हो गए और जो नए व्यक्ति का उदय होने के कारण खलीफा के पद को समाप्त कर दिया गया। तो ये सारी चीज़ जाने। अब इसके बाद इसके कुछ परिणाम देख लेते हैं। तो परिणाम भी हमको देखने को मिलेंगे यहाँ पे। तो मुस्लिम जमात की यहाँ पे भागीदारी एक प्रकार से प्रारंभ हुई, मतलब हम देख सकते हैं जो राष्ट्रीय आंदोलन था, राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन जो चल रहा था, उसमें जो मुस्लिम जमात है उसकी भागीदारी प्रारंभ हो गई। मतलब सभी लोगों का एक प्रकार से यहाँ पर भागीदारी होने लगी, तो एक प्रकार से राष्ट्रीय आंदोलन काफ़ी जो है मजबूत हो गया। दूसरी चीज़ अगर बोले हम तो यहाँ देखिए मुस्लिम नेताओं का गुट जो है, जो मुस्लिम नेता थे उनका एक गुट हमेशा के लिए यहाँ पे ब्रिटिश सरकार का विरोधी हो गया। अब ब्रिटिश सरकार का क्यों विरोधी हो गया? क्योंकि इनका जो बॉस था, पूरे तुर्की का जो खलीफा था, वो पूरे देश के मुसलमानों के लिए एक प्रकार से पूजनीय था, एक प्रकार से आदरणीय था। तो उसकी अगर समाप्त की जाएगी तो किसके कारण हुई है? ब्रिटिश गवर्नमेंट के कारण। तो ब्रिटिश सरकार के विरोधी हो गए कौन? मुस्लिम नेताओं का एक गुट, जिसमें हम देख सकते हैं अबुल कलाम आज़ाद, हकीम अजमल खान, इसके अलावा अली बंधु, ये सभी इसके विरोधी हो गए ब्रिटिश गवर्नमेंट के। फिर अगर देखें हम तो सांप्रदायिकता को यहाँ प्रोत्साहन मिलता है इसके कारण। तो जो आंदोलन था इसमें मुस्लिम धर्म का मुद्दा यहाँ पर प्रारंभ हो गया, ठीक है। तो मुस्लिम धर्म का मुद्दा प्रारंभ हो गया तो आगे चलकर क्या होता है, सांप्रदायिकता का सांप्रदायिकता को प्रोत्साहन मिलता है। अब ये हमने देख ली परिणाम भी किसका, खिलाफत आंदोलन का। अब हम देखते हैं मूल्यांकन। तो मूल्यांकन के अंतर्गत हम देख सकते हैं, मूल्यांकन या निष्कर्ष हम जो भी बोल सकते हैं यहाँ पे। तो इसके अंतर्गत हमको देखने को मिलेगा, देखिए जो खिलाफत आंदोलन था, खिलाफत आंदोलन प्रारंभ करने के निर्णय को एक प्रकार से गांधी जी की भूल बताया गया है, ठीक है। गांधी जी की भूल मतलब जो आलोचक है उनके द्वारा। तो आलोचकों के अनुसार असहयोग आंदोलन जो था विशुद्ध राजनीतिक आंदोलन था, ठीक है। और गांधी जी ने खिलाफत जैसे जो धार्मिक मुद्दे हैं उसको इसमें शामिल कर लिया। अब उसको शामिल करने के कारण क्या हुआ, हिंदू मुस्लिम उसके बीच में यहाँ पर सांप्रदायिकता को बढ़ावा मिला। परंतु हम अगर देखें, मतलब अगर सूक्ष्मता से परीक्षण करें तो यहाँ पे गांधी जी की जो राजनीतिक भूल है उसको मानना उचित नहीं समझा है। अगर आलोचकों का कहना नहीं माने, मतलब एक प्रकार से आलोचकों ने जो कहा है गांधी जी की भूल है, तो उसको अगर आ, माने तो वो उचित नहीं है, ऐसा बोला जा रहा है। क्योंकि अंग्रेजों द्वारा अपनाई गई जो फूट डालो और शासन करो की नीति थी, ये वाली, ठीक है, फूट डालो और शासन करो की जो नीति थी, उसके कारण राष्ट्रीय आंदोलन में एक प्रकार से मुस्लिम जनता का व्यापक सहयोग नहीं मिल पा रहा था, ठीक है। क्योंकि देखिए अंग्रेजों को जो है, अंग्रेजों के द्वारा मुस्लिमों को एक प्रकार से प्रोत्साहित किया जाता था कि वो अपने हित के लिए लड़े या फिर हिंदुओं का सहयोग ना दे, एक प्रकार से इस प्रकार की बात की जा रही थी। मतलब फूट डालो और शासन करो की नीति, जैसे कि बंगाल विभाजन हुआ था तो उसके कारण भी मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी, सभी अंग्रेजों के कारनामे थे। तो यहाँ पे अंग्रेजों की जो प्रतिक्रिया थी, यानी कि फूट डालो और शासन करो की नीति, इसके कारण जो मुस्लिम है उनका सहयोग राष्ट्रीय आंदोलन में नहीं मिल पा रहा था। अतः गांधी जी ने खिलाफत के प्रश्न पर मुस्लिम जमात को राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़ने के लिए यहाँ पे एक हथियार के रूप में इसको प्रयोग किया था। फिर गांधी जी द्वारा मुस्लिम धर्म से संबंधित जो किसी भी आ, मामला है उसकी पैरवी करना गलत नहीं था, क्योंकि एक प्रकार से गांधी जी चाहते थे कि जो सभी व्यक्ति है, मतलब आंदोलन में जो सहयोग दे रहा है उसमें मुस्लिम लोग भी शामिल रहे। तो उनके द्वारा यहाँ पे बोला जाता था कि मुस्लिम जमात के जो मुस्लिम धर्म से संबंधित कोई भी मामला उसकी पैरवी करना गलत नहीं था, जो गांधी जी उनके द्वारा, क्योंकि इससे दूसरे धर्मों की मान्यता खंडित नहीं होती थी। गांधी जी ने तो एक प्रकार से अगर देखें तो हिंदू धर्म में प्रचलित मान्यताओं पर आधारित उनका आंदोलन था। जैसे कि अगर बात करें हम सती प्रथा की, ठीक है, सती प्रथा, गौहत्या, इन सभी का उन्होंने विरोध किया। किंतु सब जब ऐसे मामले जो है, मतलब जो भी मामले या मसले थे, उन पर गांधी जी द्वारा किए गए विरोध को सांप्रदायिकता का कारण नहीं माना जाता, क्योंकि उन्होंने उनका उद्देश्य इस प्रकार का नहीं था। और खलीफा के प्रश्न पर किए गए जो आंदोलन था उस पर सांप्रदायिकता हेतु उत्तरदायी मानना तर्कसंगत नहीं है। अब हम देख सकते हैं जो सांप्रदायिकता है, सांप्रदायिकता के उद्भव में खिलाफत आंदोलन का नहीं बल्कि अंग्रेजों की फूट डालो और शासन करो की नीति। खिलाफत आंदोलन का कोई असर नहीं पड़ा सांप्रदायिकता में, बल्कि खिलाफ जो है अंग्रेजों के द्वारा फूट डालो और शासन करो की नीति यहाँ पे मुख्य रूप से थी। जैसे कि मुस्लिम लीग, हिंदू महासभा की कट्टर धार्मिक जो नीतियाँ थी वो उसका प्रमुख योगदान हमको देखने को मिलता है। तो ये हमने देखे यहाँ पे मूल्यांकन के तौर पर। अब हम आगे देखने वाले हैं, अब हम पढ़ने वाले हैं असहयोग आंदोलन के बारे में। तो असहयोग आंदोलन की शुरुआत हम देख सकते हैं एक अगस्त 1920 को हुई थी और असहयोग आंदोलन का जो संचालन था वो स्वराज की मांग को लेकर किया गया था। मतलब इसका उद्देश्य जो था सरकार के साथ सहयोग न करके कार्यवाही के, मतलब जो कार्यवाही है उसमें बाधा उपस्थित करना था, एक प्रकार से ही हम देख सकते हैं। चलिए असहयोग आंदोलन के सबसे पहले हम जान लेते हैं कारण क्या थे। मतलब शुरुआत हम देख सकते हैं इसके पहले हमने देखे हैं खिलाफत आंदोलन के बारे में। तो खिलाफत आंदोलन के मतलब साथ साथ में ये चला था और इसी के कारण हम देख सकते हैं खिलाफत आंदोलन समाप्त हो गया था, मतलब उसका अंत हो गया था। तो हम जान लेते हैं सबसे पहले इसके कारण के बारे में। तो यहाँ हम देख सकते हैं असहयोग आंदोलन के कारण के रूप में हमको कुछ कुछ देखने को मिलेगा। जैसे सबसे पहले हम देख सकते हैं रोलेट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस। तो रोलेट एक्ट के अंतर्गत क्या था, मतलब एक प्रकार से नो दलील नो अपील, एक प्रकार से हम देख सकते हैं जैसे कि आ, ये तीन चीज़ें थी, नो दलील, नो वकील और नो अपील। तो मतलब जिस व्यक्ति को, जैसे कोई आंदोलनकारी है, मतलब अगर संदेहास्पद व्यक्ति है, आंदोलनकारी है जो राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम में सम्मिलित है, तो संदेहास्पद रूप से अगर कोई व्यक्ति है और उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है तो उसके लिए किसी भी प्रकार से यहाँ पे नो दलील, नो अपील और नो वकील ना, मतलब इस चीज़ का यूज़ किया जाता था। तो इसी से संबंधित था रोलेट एक्ट। मतलब इस एक्ट के विरोध के लिए जो नेता थे, कांग्रेस के नेता थे, उनमें काफ़ी आक्रोश था। तो इसको लेकर हम बोल सकते हैं कि असहयोग आंदोलन यहाँ शुरू हुआ था। मतलब मेन कारण हम देख लिए रोलेट एक्ट। फिर नेक्स्ट हम देख सकते हैं उन्नीस सौ उन्नीस में हमको मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम भी आया था, ठीक है। और इसके अंतर्गत हम देख सकते हैं आ, मतलब ये भारत शासन अधिनियम था, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम। यहाँ देखिए इसके अंतर्गत भी हमको एक प्रकार से जो प्रांत थे, प्रांत मतलब आज की डेट में हम राज्य बोल सकते हैं, तो जो प्रांत थे, प्रांत में हमको द्वैत शासन प्रणाली देखने को मिलती है। द्वैत शासन प्रणाली लागू की गई थी और इस अधिनियम का विरोध जो कांग्रेस के नेता है उनने किया था, तो इसके कारण हमको असहयोग आंदोलन देखने को मिलता है। फिर नेक्स्ट देख सकते हैं हंटर कमीशन यहाँ गठित किया गया था। हंटर कमीशन था क्या? हंटर कमीशन था जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था, तो जलियांवाला बाग हत्याकांड उसके मतलब एक प्रकार से हम देख सकते हैं उसकी जांच के लिए, उसमें जो एक प्रकार से बहुत सारे जो लोग हैं वो मारे गए थे, तो उस हत्याकांड की जांच के लिए यहाँ पे किस कमीशन की गठ मतलब घटना मतलब गठन किया गया था, किस कमीशन का? हंटर कमीशन का 1919 में। तो यहाँ देखिए 1919 में जो कमेटी गठित की गई थी हंटर कमेटी या हंटर कमीशन, तो इसने जो एक प्रकार से संपूर्ण जो जांच की जलियांवाला बाग हत्याकांड की, तो उसमें एक प्रकार से लीपापोती कर ली, मतलब अपना जो काम है पूरे ढंग से नहीं किया। जो जनरल ओ डायर है जिसने आदेश दिया था जनता को मारने का, गोली चलाने का, तो उसको निर्दोष साबित कर दिया गया इस कमीशन के माध्यम से। तो इसी की रिपोर्ट जो मतलब एक प्रकार से प्रस्तुत की गई थी, इसका विरोध करने के लिए यहाँ पे काफ़ी जो कांग्रेस के नेता थे उनमें आक्रोश व्याप्त था, तो ये कारण भी हमको देखने को मिलता है। फिर हम देख सकते हैं इसी के साथ साथ में एक जो मुद्दा चल रहा था खिलाफत का मुद्दा, जिसके अंतर्गत हम देख सकते हैं गांधी जी को अध्यक्ष बनाया गया था। तो एक प्रकार से कांग्रेस के जो मुस्लिम नेता थे उसमें काफ़ी आक्रोश व्याप्त था खिलाफत के मुद्दे को लेकर भी, तो इस प्रकार यहाँ पे असहयोग देखने को मिलता है। फिर देख सकते हैं प्रथम प्रथम विश्व युद्ध जो हुआ था उससे जनित कुछ आर्थिक कठिनाइयाँ थी, जैसे कि कृषक है, मजदूर है, दस्तकार है, मध्यम वर्ग है, इन सभी वर्गों में भी काफ़ी हमको आक्रोश देखने को मिलता है। तो ये हमने सारे कारण देख लिए जिसके अंतर्गत हमको असहयोग आंदोलन की शुरुआत देखने को मिलती है। ठीक है, इसके अलावा इसके क्या उद्देश्य थे, तो उद्देश्य हम देख सकते हैं एकमात्र यहाँ हम देख सकते हैं उद्देश्य था ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन रहते हुए यहाँ पे स्वराज की प्राप्ति, इनका मुख्य उद्देश्य था। तो ये आप याद रख सकते हैं किसके अंतर्गत, असहयोग आंदोलन के अंतर्गत। फिर देख सकते हैं क्या क्या कार्यक्रम इनके द्वारा किया गया, मतलब कौन कौन सी चीज़ें इनके द्वारा की गई असहयोग आंदोलन जब चल रहा था उसके समय। तो यहाँ पे बहिष्कार किया गया। अब बहिष्कार किस चीज़ का किया गया? बहिष्कार किया गया जो ब्रिटिश जो वस्तुएं थी, ब्रिटिश वस्तुएं, ठीक है, ब्रिटिश वस्तुओं का बहिष्कार किया गया। साथ में जो ब्रिटिश स्कूल थे उनका बहिष्कार किया गया, ब्रिटिश अदालत थी, अदालत का बहिष्कार किया गया, काउंसिल का बहिष्कार किया गया जो परिषद हुआ करती थी, जो हेल्प के लिए होती थी गवर्नर जनरल की। उसके बाद ब्रिटिश की कुछ उपाधियाँ थी, इनका बहिष्कार किया गया, यानी कि विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया गया, विदेशी स्कूलों का, अदालत का, काउंसिल का और उपाधियों का, इन सभी का यहाँ पे बहिष्कार किया गया। फिर नेक्स्ट देख सकते हैं, अब जब बहिष्कार किया गया है तो बहुत सारी चीज़ें स्थापित भी की जाएगी, क्योंकि इन सभी का संचालन देसी तौर पर होना चाहिए। तो उसके लिए यहाँ पे स्वदेशी उद्योगों का यहाँ पे जो है उनकी स्थापना की गई। साथ में शिक्षा के लिए स्कूलों, शिक्षा संस्थानें, इनकी स्थापना की गई, अदालतों की स्थापना की गई, इन सभी की यहाँ पे स्थापना हमको देखने को मिलती है। कहाँ पर? भारत के अंतर्गत असहयोग आंदोलन के उपलक्ष्य में। फिर प्रचार प्रसार किया गया किस किस चीज़ का, जैसे गांधी जी के जो मुख्य जो एक प्रकार से कार्य थे प्रेरणात्मक कार्य, जिसके अंतर्गत चरखा है, कताई है, इसके अलावा बुनाई है, इन सभी का यहाँ पे एक प्रकार से प्रचार किया गया और कुछ चीज़ों को यहाँ पे एक प्रकार से समाप्त किया गया। कौन कौन सी चीज़ें, तो जैसे कि छुआछूत, छुआछूत की अगर बात करें तो ये समाप्त कर दी गई, और उसके अलावा अस्पृश्यता, इसको समाप्त कर दिया गया। ये सारी चीज़ यहाँ हम देखने को मिलती है। बढ़ावा दिया गया कौन कौन सी चीज़ों का, जैसे कि हिंदू मुस्लिम जो एकता थी उसको काफ़ी यहाँ पे बढ़ावा दिया गया, ठीक है। और एक और चीज़ है, जैसे कि मुख्य इनका उद्देश्य जो था कार्यक्रम के अंतर्गत राशि एकत्रित करना, यानी कि जो तिलक थे, तिलक की अगर बात करें हम, तिलक कोष के लिए एक करोड़ रुपए की राशि यहाँ पे एकत्रित करना था। तो ये उनका मुख्य कार्यक्रम के तौर पे हम देख सकते हैं, एक करोड़ की राशि एकत्रित करना था। और जनाधार की अगर बात करें तो मतलब जो कांग्रेस का जनाधार था उसको बढ़ाना, यहाँ पे बढ़ाना मतलब यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा लोग एकत्रित हो सके राष्ट्रीय आंदोलन में, जनाधार बढ़ाकर एक करोड़ करना इनका मुख्य यहाँ पे कार्यक्रम था। तो ये हमने देख लिया। देखिए बहुत सारी वस्तुओं का यहाँ पे बहिष्कार किया गया, चीज़ों का बहिष्कार किया गया, स्थापित किया गया बहुत सारी चीज़ें, उद्योग, शिक्षा संस्थान, अदालत वगैरह, प्रचार प्रसार किया गया, चरखा, कताई, बुनाई जो इस क्षेत्र के कार्य मतलब जो कार्य थे इनका जो है प्रचार किया गया, समाप्त किया गया। क्या क्या, छुआछूत और अस्पृश्यता को समाप्त किया गया, बढ़ावा हिंदू मुस्लिम की एकता को बढ़ावा दिया गया, और जो एक करोड़ की राशि है तिलक कोष के लिए उनको एकत्रित करना और जनाधार बढ़ाकर एक करोड़ करना, ये मुख्य कार्यक्रम थे किसके अंतर्गत, असहयोग आंदोलन के उपलक्ष्य में। इसके अलावा हम देख सकते हैं यहाँ देखिए, अगर हम और कुछ चीज़ों की अगर बात करें यहाँ पे, तो जो कांग्रेस थे, कांग्रेस का जनाधार बढ़ाने हेतु संगठनात्मक स्तर पर कांग्रेस में अनेक परिवर्तन हुए। जैसे कि हम देख सकते हैं कांग्रेस के रोज़मर्रा के जो काम थे उनको देखने हेतु एक प्रकार से पंद्रह सदस्यीय समिति का गठन किया गया, पंद्रह सदस्यीय समिति का गठन किया गया, ये हम देख सकते हैं यहाँ पे। और महत्वपूर्ण मामले पर चर्चा करने हेतु एक प्रकार से एक और हम देख सकते हैं तीन सौ पचास सदस्यीय अखिल भारतीय, तीन सौ पचास सदस्यीय अखिल भारतीय यहाँ पर कमेटी का गठन किया गया। और भाषाई आधार पर प्रांतीय कांग्रेस समितियों का गठन किया गया। जिला और तालुका, गांव एवं मोहल्ला स्तर पर कांग्रेस समितियां, अलग अलग प्रकार से हमको बहुत सारी चीज़ें यहाँ देखने को मिलती है। कांग्रेस की सदस्यता शुल्क चार आना जो है, मतलब चार आना सालाना कर दी गई। तो ये सारी चीज़ हम देखने को मिल सकती है कार्यक्रम के अंतर्गत। अब हम देख लेते हैं इसका प्रारंभ एवं प्रसार कैसे हुआ, जो असहयोग आंदोलन है उसका। तो हमको बहुत सारे चरण देखने को मिलते हैं यहाँ पर। जैसे सबसे पहले अगर देखें हम उन्नीस सौ बीस की बात कर लेते हैं, तो उन्नीस सौ बीस में जो नागपुर अधिवेशन हुआ था उसमें कांग्रेस ने एक प्रकार से यहाँ पर असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव क्या किया था, पारित किया था। और उसके अलावा एक अगस्त उन्नीस सौ बीस की अगर बात करें तो यहाँ पे असहयोग आंदोलन क्या हो गया था, प्रारंभ कर दिया गया था, ठीक है। और गांधी जी के अनुसार अगर देखें और जमनालाल बजाज की अगर बात करें तो इनने जो है अपनी उपाधियों का त्याग कर दिया। जैसे गांधी जी की अगर बात करें हम तो गांधी जी की केसर ए हिंद की उपाधि और जमनालाल बजाज की राय बहादुर, राय बहादुर की उपाधि, इन सभी का यहाँ पे त्याग कर दिया गया। यानी कि जो भारतीय व्यक्ति थे गांधी जी और जमनालाल बजाज, इन्होंने अपनी उपाधियों का त्याग कर दिया। क्यों? क्योंकि ये उपाधि ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा दी गई थी। साथ ही अनेक जो वकील थे, वकीलों की अगर बात करें जैसे सी आर दास है, मोतीलाल नेहरू है, जवाहरलाल नेहरू है, विट्ठल भाई पटेल है, वल्लभ भाई है, राजेंद्र प्रसाद है, अरुणा आसफ अली है। इसके अलावा हम देख सकते हैं राजगोपालाचारी, जो सी राजगोपालाचारी, इन सभी ने अपनी वकालत को त्याग दिया, मतलब जो वकीली करना है वो छोड़ दिया। इसके अलावा इसी आंदोलन के मध्य हम देख सकते हैं जो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आया था 1919 में, इसके इसके साथ में जो उद्घाटन हेतु जो भारत आए थे कौन, Duke of Commons, Duke of Commons, इसका भी जो है बहिष्कार कर दिया गया। ठीक है, नवंबर 1921 में क्या हुआ, भारत आए जो प्रिंस ऑफ वेल्स थे, प्रिंस ऑफ वेल्स, उनको जो है काले झंडे दिखाए गए यहाँ पे। इसके अलावा सिखों के लिए यहाँ पे अकाली आंदोलन शुरू किया गया सिखों के द्वारा, मतलब जो पंजाब में पंजाबों पंजाब के जो सिख है, सिखों ने यहाँ पे अकाली आंदोलन को शुरू किया। और असम में, असम मतलब पूर्वोत्तर क्षेत्र में जो है राज्य, असम में चाय बागानों के जो मजदूर थे उन्होंने हड़ताल की और मिदनापुर के जो किसान थे उन्होंने यूनियन बोर्ड जो है, यूनियन बोर्ड को कर देने से इनकार कर दिया। तो ये सारी चीज़ हमको देखने को मिलती है। इसके अलावा मालाबार में ज़मींदारों के विरोध में मुस्लिम कृषक आंदोलन भी हमको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो इस प्रकार अगर देखें हम तो इस प्रकार जो है जो असहयोग आंदोलन है उसका प्रसार हम देख सकते हैं संपूर्ण भारत में हो गया। और अगर बात करें हम 1921 की, तो 1921 में जो वायसराय आया था, वायसराय का नाम क्या था, Reading, Lord Reading. Lord Reading ने जो है कठोर दमन चक्र चलाया यहाँ पे और कांग्रेस के जो महत्वपूर्ण नेता थे उनको क्या कर लिया यहाँ पे, गिरफ्तार कर लिया गया। किसके द्वारा, लॉर्ड रीडिंग के द्वारा। तो जो महत्वपूर्ण नेता थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया। और इसके विरोध में गांधी जी ने एक फरवरी को क्या किया, एक फरवरी 1922 को, एक फरवरी 1922 को गांधी जी ने कहा अगर सात दिनों के अंदर जो राजनीतिक बंदी उनको रिहा नहीं किया गया तो कर जो है एक प्रकार से कर अदायगी नहीं की जाएगी और उसके लिए सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ किया जाएगा। परंतु एक घटना आपको देखने को मिलती है, एक घटना जो है जैसे कि हम देखें पाँच फरवरी की बात करें, पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस की, तो यहाँ पे हमको एक घटना देखने को मिलती है गोरखपुर में, गोरखपुर ज़िले में चोरा चोरी हत्याकांड, चोरा चोरी हत्याकांड आप सभी परिचित होंगे चोरी चोरी हत्याकांड से। ठीक है, ये मिली का पाँच फरवरी 1922 को एक घटना देखने को मिली, जिसके अंतर्गत हम देखें तो बहुत सारे मतलब एक प्रकार से ब्रिटिश गवर्नमेंट का जो है मतलब एक प्रकार थाने में आग लगा दी गई है, इस प्रकार से कुछ घटना है तो वो हम आगे देखेंगे उसके बारे में भी। ठीक है, और इसके पश्चात फाइनली बारह फरवरी को, बारह फरवरी 1922 को क्या हुआ, गांधी जी के द्वारा बारदोली में जो कांग्रेस कार्य समिति उसकी बैठक में असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया जाता है। तो ये सारी चीज़ हमको देखने को मिली, यानी कि प्रसार, प्रारंभ एवं प्रसार भी देख लिए और कौन-कौन से कारण थे, एक प्रकार से हम देखें इनको एक प्रकार से समाप्त कर दिया गया, यानी कि जो असहयोग आंदोलन है उसकी समाप्ति कर दी गई या उसको स्थगित कर दिया गया। इसके अलावा अब हम देखें इसका मतलब जो है निष्कर्ष या मूल्यांकन के तौर पे, तो ये सारी चीज़ हम देख लेते हैं यहाँ पे। सबसे पहले यहाँ बात करते हैं हम जो असहयोग आंदोलन, उसका प्रमुख उद्देश्य क्या था। इसका प्रमुख उद्देश्य था क्या, स्वराज की प्राप्ति। असहयोग आंदोलन का उद्देश्य क्या था, स्वराज की प्राप्ति करना था। और गांधी जी ने भी आंदोलन के प्रारंभ में एक वर्ष के अंदर स्वराज प्राप्त होने की बात कही थी, किंतु स्वराज तो दूर की बात है, अंग्रेजों ने छोटी मोटी रियासतें भी नहीं दी। तो ये हम देख सकते हैं यहाँ पे। और इस आधार पर अगर देखें तो ये एक प्रकार से असफल रहा। कौन सा, मतलब एक प्रकार से जो असहयोग आंदोलन है उसको क्या कहा जा सकता है, असफल कहा जा सकता है अगर परिणाम के अनुसार अगर देखें। परंतु असहयोग आंदोलन को जो है असहयोग आंदोलन की अनेक उपलब्धियां हमको देखने को मिलती है। अब उपलब्धियों के अंतर्गत अगर देखें तो जनमानस को एक प्रकार से जो जनमानस था, जनमानस यानी कि निचले लेवल पर जो जनता है, जनमानस को राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़े रखा, राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़े रखा। किसको, जनमानस को। ये उपलब्धि एक प्रकार से असहयोग आंदोलन का प्रसार पूरे संपूर्ण भारत में हो गया। और इस आंदोलन में कृषक, मजदूर, दस्तकार, व्यापारी, विद्यार्थी, महिला, मुस्लिम आदि सभी व्यक्तियों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अब हम एक चीज़ देख सकते हैं, जैसे कि उपलब्धियों की अगर बात करें तो उपलब्धियों में जो एक प्रकार से जनमानस को राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़े रखा, तो हम सभी वर्गों की अगर बात करें, सभी वर्गों ने इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो जो असहयोग आंदोलन था, कुछ समय पहले क्या था, कांग्रेस जो थी, मतलब एक प्रकार से जो कांग्रेस थी, असहयोग आंदोलन ने कांग्रेस को परिवर्तित कर दिया किसमें, जन कांग्रेस में तब्दील तब्दील कर दिया। यानी कि कुछ समय पहले ये बुद्धिजीवियों की संस्था मानी जाती थी, परंतु असहयोग आंदोलन ने उसको क्या कर दिया, जन कांग्रेस के रूप में परिवर्तित कर दिया। हालांकि देखिए असहयोग आंदोलन समाप्त नहीं हुआ, हम देख सकते हैं। देखिए असहयोग आंदोलन असफल हम बोल रहे हैं, परंतु फिर भी हम असफल इसलिए नहीं बोल सकते क्योंकि बहुत सारी उपलब्धियाँ इसके अंतर्गत हमको देखने को मिलती है। तो असहयोग आंदोलन समाप्त नहीं हुआ था, बल्कि उसे स्थगित किया गया था। और हम जानते हैं कि जो गांधी जी है, गांधी जी एक प्रकार से संघर्ष विराम, संघर्ष विराम की नीति जो राजनीति है उस पर विश्वास करते थे। तो एक प्रकार से उनका मानना था कि अभी विराम दिया गया है, जिसके अनुसार राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के अनेक चरण होंगे और एक चरण में हुए जो संघर्ष, मतलब एक प्रकार से जो संघर्ष उसकी समाप्ति के उपरांत विराम की आवश्यकता होगी। तो अगले चरण के लिए जो व्यक्ति थे उसमें शामिल थे उनको ऊर्जा प्राप्त हो सके, इस प्रकार से उनका मानना था। और इस रूप में असहयोग आंदोलन राष्ट्रीय आंदोलन जो था, राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन का एक प्रमुख चरण था। तथा इसने जो है एक प्रकार से अगर देखें तो व्यापक जनसमर्थन को प्राप्त कर अगले चरण हेतु मजबूत पृष्ठभूमि निर्मित की और असहयोग आंदोलन को एक प्रकार से सफल असफल नहीं कहा जा सकता, यानी कि पूर्णतः इसको असफल कहा जा सकता है कि नहीं कहा जा सकता। तो ये हम देख सकते हैं इसके मूल्यांकन के तौर पर। इसके अलावा जो आंदोलन था, आंदोलन को वापस लिया जाना था, तो इसके कुछ कारण थे, वो हम देख लेते हैं, ठीक है, जो हमने देखे थे पीछे अभी उसके बारे में। तो यहाँ देखिए कुछ जो इतिहासकार है या आलोचक है, या हम देख सकते हैं जो गांधी जी है, गांधी जी के द्वारा जो चौरी चौरा घटना थी, चौरा चोरी जो घटना थी, वो छोटी सी घटना पर असहयोग आंदोलन को स्थगित किए जाने की जो है काफ़ी आलोचना की गई है, ठीक है। तो यहाँ देखिए कुछ मत दिए गए हैं, जैसे कि प्रथम मत के अनुसार अगर देखें तो प्रथम मत में जो व्यक्ति है आलोचक रजनी पाम दत्त है, ये व्यक्ति, ठीक है। इनके अनुसार क्या था कि जो यह आंदोलन था पूंजीपति वर्ग की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए स्थगित किया गया था। और दूसरे मत की अगर बात करें तो दूसरे मत में जो दूसरे विद्वान हैं, कुछ विद्वान यहाँ पे नाम नहीं है, ठीक है, तो हम देख सकते हैं विद्वानों के अनुसार गांधी जी ने लड़ाकू ताकतों के बढ़ते प्रभाव से डरकर आंदोलन को स्थगित किया था और चोरी जो चोरा चोरी कांड था उसके उपरांत आंदोलन की बागडोर लड़ाकू ताकतों के हाथों में चली गई। तो ये दूसरे मत के व्यक्तियों का कहना है। फिर तीसरे मत की अगर बात करें तो तीसरे मत में कुछ अन्य विद्वान आते हैं जो गांधी जी के द्वारा जो असहयोग आंदोलन वापस लिया गया है उसके पीछे यहाँ पे है बोला जाता है कि उसके पीछे प्रमुख कारण जमींदारों के हितों की रक्षा करना था। तो यहाँ पे इनके द्वारा बोला गया है कि जमींदारों के हितों की रक्षा करना इसका मुख्य उद्देश्य था। तो ये हम देख सकते हैं, देखिए इन विद्वानों का मत है कि जो है गांधी जी जमींदार के समर्थक थे और यही कारण था कि गांधी जी ने बारदोली प्रस्ताव में किसानों से लगान की अदायगी करने को एक प्रकार से कहा। तो ये हम देख सकते हैं, मतलब यहाँ तीसरे मत के व्यक्ति जमींदार के पक्ष में गांधी जी को मानते हैं और दूसरे पक्ष के व्यक्ति एक प्रकार से लड़ाकू ताकतों के बढ़ते प्रभाव से इन्होंने क्या किया था, आंदोलन को स्थगित कर दिया था। और पहले प्रकार के व्यक्ति अगर देखें तो पूंजीपति वर्ग की सुरक्षा के लिए यहाँ पे ये जो है इनके द्वारा आंदोलन को वापस लिया गया था। अब हम देख सकते हैं अगर सूक्ष्मता से हम परीक्षण करें तो जो आलोचना है, आलोचना जो भी आलोचक के द्वारा की गई वो निरर्थक मानी जाती है। निरर्थक मतलब उनका कोई अर्थ नहीं है, ठीक है। तो जो गांधी जी है, गांधी जी ने पूंजीपति एवं जो एक प्रकार से मजदूर थे, मजदूर के मध्य यहाँ पर संघर्ष में सदैव मजदूरों का ही साथ दिया, ठीक है। हम देख सकते हैं जो भी पूंजीपति और मजदूरों के मध्य जो संघर्ष था उसमें मजदूरों को यहाँ पर प्राथमिकता दी गई है, किसके द्वारा, गांधी जी के द्वारा, ठीक है। साथ ही एक प्रकार से अगर देखें तो अहमदाबाद जो आंदोलन हुआ था, अहमदाबाद आंदोलन की अगर बात करें तो इस संदर्भ में हम देख सकते हैं जो चौरी चौरा जो कांड हुआ था उसमें शामिल लड़ाकू भीड़ का प्रभाव इतना व्यापक नहीं था, वो पीछे बात की गई है जैसे ये दूसरे मत में, ठीक है। तो लड़ाकू जो शक्ति थी उनका जो प्रभाव था वो व्यापक नहीं था। गांधी जी इस क्षेत्रीय भीड़ के हाथों में नेतृत्व जाने से एक प्रकार से डर जाते। और उसी प्रकार अगर देखें तो गांधी जी ने बारदोली सत्याग्रह में जो है कृषकों को लगान अदायगी हेतु कहा था। तो ये हम देख सकते हैं, इसका कारण यह था जो लगान अदायगी के लिए कहा गया था उसका कारण हम देख सकते हैं कि जो असहयोग आंदोलन था उसके कार्यक्रम में लगान ना अदायगी का मुद्दा शामिल नहीं था। ठीक है, और देखिए हम यहाँ देख सकते हैं जो एक प्रकार से गांधी जी थे, गांधी जी ने इस आंदोलन में जमींदारों एवं कृषकों दोनों को सहयोग, एक प्रकार से दोनों का सहयोग करना चाहते थे। अतः उन्होंने कृषकों को उनकी सामर्थ्य के अनुसार लगान अदायगी हेतु कहा था, यानी कि मजबूरन नहीं था, सामर्थ्य के अनुसार, यहाँ से ही मतलब जो किसान देना चाहता है अपनी इच्छा अनुसार वो दे सकता है। ठीक है, इसके अलावा हम देखें तो कुछ अन्य कारण भी थे, यानी कि गांधी जी द्वारा जो असहयोग आंदोलन स्थगित किया गया था उसके कुछ अन्य कारण भी थे, तो उनके बारे में हम देख सकते हैं। जो गांधी जी थे, गांधी जी ने यह बार बार कहा था कि बारदोली से प्रारंभ होने वाला जो सविनय अवज्ञा आंदोलन है आ, उसके दौरान हम देख सकते हैं, यहाँ देखिए देश के अन्य हिस्सों में किसी भी तरह का आंदोलन नहीं होना चाहिए, असही अहिंसक आंदोलन भी नहीं हम बोल सकते हैं। इसके पीछे गांधी जी का एक मत था कि कर ना अदायगी हेतु सविनय अवज्ञा आंदोलन को संपूर्ण देश में प्रारंभ किए जाने और उस पर जो है हिंसात्मक गतिविधियों में वृद्धि हो सकती थी। मतलब अगर संपूर्ण देश में उस प्रकार का आंदोलन किया जाता तो हिंसात्मक गतिविधियों में वृद्धि हो जाती। मतलब एक प्रकार से उनका था कि नियंत्रित गतिविधियाँ मतलब नियंत्रित क्षेत्र में रहना एक प्रकार से उनका उद्देश्य था। अगर अनियंत्रित हो जाता तो हिंसात्मक गतिविधियाँ बढ़ती और हिंसात्मक गतिविधियाँ बढ़ती तो ब्रिटिश गवर्नमेंट उन पर दमन चक्र चलाकर उनको एक प्रकार से दबा देती। तो जो ब्रिटिश सरकार थी, ब्रिटिश सरकार को आंदोलन के खिलाफ दमनात्मक कदम उठाने का एक प्रकार से नैतिक आधार मिल जाता है, उनका ये मानना था। और एक और चीज़ हम देख सकते हैं, चो, चोरा चोरी जो कांड था, चोरा चोरी कांड ने कांग्रेस जो अंग्रेज़ थे, अंग्रेज़ों को दमनात्मक कार्रवाई करने हेतु नैतिक आधार प्रदान किया था। ठीक है, तो हम एक प्रकार से देखें तो गांधी जी ने आंदोलन को स्थगित कर जनता को ब्रिटिश दमन से जो है, ब्रिटिश दमन से बचाए रखा। तो ये हम एक प्रकार से देख सकते हैं। ठीक है, और एक और चीज़ हम देख सकते हैं, जैसे गांधी जी थे, गांधी जी ने, हम अगर देखें यहाँ पे एक और चीज़ देख लेते हैं, गांधी जी द्वारा जो आंदोलन वापस लेना था उसके पीछे एक अन्य कारण भी था। जैसे कि 1921 की अगर बात करें तो 1921 के उत्तरार्ध में आंदोलन का कमज़ोर पड़ने लगा था। छात्र, वकील और व्यावसायिक वर्ग थे, वो उनकी संख्या एक प्रकार से घटने लगी थी और घटने लगी थी तो सिंपल सी बात यहाँ पे अंग्रेज अंग्रेजी सरकार किसी तरह का समझौता करने को तैयार नहीं थी और इससे पहले कि समर्पण की नौबत आती, चोरा चोरी जो है आंदोलन जो है उसको वापस लेने का एक मौका दिया जाता है। तो मतलब एक प्रकार से अन्य कारण भी हम देख सकते हैं ये इसके पीछे। ठीक है, और इससे पहले मतलब ये जो है एक प्रकार से हम देखें गांधी जी ने वक्त की नज़ाकत को भांपते हुए आंदोलन को स्थगित कर दिया। और गांधी जी के जो आलोचक है इस बात को भूल जाते हैं कि कोई भी आंदोलन लगातार नहीं चल सकता, क्योंकि गांधी जी का मानना था कि संघर्ष फिर विराम, ठीक है, फिर संघर्ष फिर विराम, इस प्रकार की राजनीति किसकी थी? गांधी जी की थी। उनका मानना था कि विराम होना जरूरी है, अतः कुछ दूर चलने के बाद आंदोलन में पड़ाव जरूरी है ताकि आंदोलन के दूसरे चरण के लिए ऊर्जा जुटाई जा सके। तो संभवतः गांधी जी ने इन्हीं तथ्यों को ध्यान में रखते हुए आंदोलन को स्थगित किया। तो ये पूरी तरीके से हमने देख लिए, आंदोलन को वापस लिया जाना आवश्यक था नहीं था, ये सारी चीज़ हमने यहाँ पे देख ली है। इसके अलावा हम यहाँ देख सकते हैं, देखिए नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं क्या, क्रांतिकारी आंदोलन का द्वितीय चरण।